हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं मुदिता और आप सभी का स्वागत है MuDita IAS WaRriors में। भारतीय राजव्यवस्था की श्रृंखला में हम संसद पढ़ रहे थे, जिसमें दो वीडियो पहले आ चुके हैं। अगर आपने वो नहीं देखे हैं तो प्लेलिस्ट से उन्हें जाकर पहले ज़रूर देख लें। आज हम पढ़ने वाले हैं धन विधेयक एवं वित्त विधेयक। धन विधेयक, वित्त विधेयक क्या होता है, इसमें क्या अंतर है और सामान्य विधेयक से किस प्रकार ये भिन्न होता है, संसद में इसे किस प्रकार प्रस्तुत किया जाता है, सारे प्रश्नों के उत्तर मिलने वाले हैं आज आपको इस वीडियो में। आपसे निवेदन है कि वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें, उसके बाद आपका कोई डाउट नहीं बचेगा और आपको कहीं और जाने की ज़रूरत नहीं है, ना तो कोई वीडियो देखने की ज़रूरत पड़ेगी और ना ही बुक खोलने की। तो आइए शुरू करते हैं। वीडियो को शुरू करने से पहले लाइक करना ना भूलें। धन विधेयक या फिर जिसे आप Money Bill के नाम से भी जानते हैं, जैसे कि इसके नाम से ही स्पष्ट हो जाता है कि धन विधेयक, Money Bill मतलब पैसों से संबंधित विधेयक या बिल। संविधान के अनुच्छेद 110 में धन विधेयक की परिभाषा दी गई है। पिछली क्लास में भी मैंने बताया था कि Article 110 किससे डील करता है, धन विधेयक यानी कि Money Bill से डील करता है। इसकी परिभाषा क्या दी गई है कि किसी कर का अधिरोपण, उत्सादन, परिहार, परिवर्तन या विनियमन करना, मतलब किसी नए प्रकार का कर लगाना, समाप्त करना, उसमें कुछ बदलाव करना, ये सारा किस किस में आता है, धन विधेयक में आता है। इसके अलावा आकस्मिक निधि और संचित निधि। आकस्मिक निधि के बारे में संविधान में Article 267 में बताया गया है, जबकि संचित निधि के बारे में 266 यानी 266 और 267 किससे डील करते हैं, आकस्मिक निधि और संचित निधि। आकस्मिक निधि या संचित निधि से धन को निकालना या धन का जमा करना, ये सारा भी किस में आता है, धन विधेयक में आता है, धन विधेयक के अंतर्गत आता है। धन विधेयक कौन डिसाइड करेगा कि जो बिल पेश किया गया है वो धन विधेयक है, तो उसके लिए धन विधेयक के संबंध में loksabha के अध्यक्ष का निर्णय अंतिम होता है। मतलब जो loksabha की speaker होते हैं वो जो अगर एक्सेप्ट करते हैं कि जो बिल है ये धन विधेयक है, तो उसको एज अ धन विधेयक एक्सेप्ट किया जाता है। इसके अलावा कोई और नहीं बता सकता कि ये धन विधेयक है या नहीं है। तो कौन एक्सेप्ट करेगा, loksabha के अध्यक्ष। और अगर उन्होंने उसे बोल दिया कि ये धन विधेयक है, एक बार उसे एक्सेप्ट कर लिया, तो उसको कहीं पर भी चुनौती नहीं दी जा सकती। मतलब कोई भी न्यायालय loksabha के अध्यक्ष के जो फैसले को गलत नहीं ठहरा सकते। अगर उन्हें धन विधेयक यानी Money Bill के बारे में बोला है कि ये Money Bill है, तो उसको कहीं पर भी चुनौती नहीं दी जा सकती, अदालत में भी नहीं दी जा सकती। ठीक है, तो कौन निर्णय लेगा, loksabha के अध्यक्ष निर्णय लेंगे। इसके अलावा धन विधेयक केवल loksabha में ही प्रस्तुत किया जा सकता है। इसका मतलब क्या है कि अगर कोई भी धन विधेयक है तो पहले उसे loksabha में प्रस्तुत किया जा सकता है। जहां पे हमने देखा था कि सामान्य विधेयक था उसे loksabha, rajyasabha कहीं पे भी लाया जा सकता था पहले, लेकिन धन विधेयक के मामले में क्या है कि पहले loksabha में ही लाया जाएगा और loksabha में वो पारित होता है, उसके बाद भेजा जाता है rajyasabha में। तो यहाँ पे धन विधेयक के संबंध में शक्ति किसकी ज़्यादा पावरफुल हो जाती है, loksabha की शक्ति आ जाती है loksabha के हाथ में। इसके अलावा और इम्पोर्टेंट पॉइंट है कि धन विधेयक राष्ट्रपति की पूर्व अनुमति से ही प्रस्तुत किया जाता है।
जहां हमने देखा था कि सामान्य विधेयक में क्या होता है कि जो बिल है उसे loksabha rajyasabha कहीं पे भी लाया जा सकता था। दोनों में पारित होने के बाद राष्ट्रपति पर के पास जाता था, उसके बाद फिर वो एक्ट बन जाता था। लेकिन अगर बात करें धन विधेयक की तो पहले क्या करना पड़ता है, राष्ट्रपति की अनुमति लीजिए, उसके बाद उसको loksabha में पेश करिए, फिर rajyasabha के पास जाएगा, उसके बाद फिर राष्ट्रपति के पास जाएगा, वो हस्ताक्षर करेंगे तब जाके वो पूरा एक्ट बन जाएगा। तो इसमें एक चीज़ और ऐड हो जाती है कि प्रस्तुत करने से पहले राष्ट्रपति की अनुमति लेनी पड़ती है, मतलब राष्ट्रपति की सलाह पर ही पूछकर साइन कर कर तभी उसे रखा जाएगा, वरना उसे रखा नहीं जाएगा। तो धन विधेयक से जुड़ा हुआ ये पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है, राष्ट्रपति की पूर्व अनुमति। इस प्रकार के सभी विधेयक को सरकारी विधेयक माना जाता है और केवल मंत्री ही प्रस्तुत करते हैं। धन विधेयक जो होगा वो कोई विपक्ष का या कोई गैर सदस्य व्यक्ति नहीं प्रस्तुत कर सकता, जबकि हमने देखा था कि सामान्य विधेयक चाहे वो मंत्री दल का हो चाहे गैर मंत्री हो यानी कि विपक्ष हो या कोई भी सदन का जो सदस्य है वो प्रस्तुत कर सकता था, जबकि धन विधेयक केवल सरकारी व्यक्ति ही या उसे सरकारी विधेयक इसीलिए कहते हैं क्योंकि सरकारी व्यक्ति यानी मंत्री ही प्रस्तुत कर सकता है। सरकारी विधेयक और गैर सरकारी विधेयक क्या होते हैं अगर आप जानना चाहते हैं तो पिछला वीडियो देख सकते हैं, उसमें मैंने दोनों का कंपैरिजन एक टेबल के फॉर्म में अच्छे से समझाया है, आपको बहुत ही अच्छे से क्लियर हो जाएगा। और मंत्री कौन होते हैं, जिसके लीडर मतलब जिसके दल का नेता प्रधानमंत्री होता है, उनके पास मंत्री के पद होते हैं, वही प्रस्तुत कर सकते हैं। तो आप ये समझ सकते हैं कि जिसकी सरकार है उन्हीं के मंत्री धन विधेयक को प्रस्तुत कर सकते हैं। तो इसके पास होने की जो वो होती है, पास होने की उम्मीद बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। इसके बाद आता है कि इसके बाद loksabha में पारित होने के बाद धन विधेयक को भेजा जाता है rajyasabha में। जहां हमने देखा था कि सामान्य विधेयक जो साधारण विधेयक होता था, ऑर्डिनरी बिल होता था, उसे loksabha में पा-, पारित होने के बाद अगर rajyasabha भेजा जाए तो rajyasabha के पास पूरी इक्वल पावर होती थी कि उसे एक्सेप्ट करें, रिजेक्ट करें या फिर उसे में संशोधन करें। लेकिन Money Bill के टाइम में यानी धन विधेयक के केस में क्या होता है कि rajyasabha धन विधेयक को अस्वीकार या संशोधित नहीं कर सकती। मतलब rajyasabha के पास ये पावर नहीं है कि वो उसे अस्वीकार कर दें या उसमें कुछ बदलाव करें। तो rajyasabha क्या करेगी, rajyasabha के पास चौदह दिन का समय होता है कि चौदह दिन में वो उसको एक्सेप्ट करें और एज it is accept करें, मतलब जैसा भेजा गया है वैसा ही स्वीकार करें, अपनी स्वीकृति दें और loksabha के पास वापस भेज दें। अगर वो चौदह दिन में उस पर कोई स्वीकृति नहीं देती, कुछ भी नहीं करती, कोई एक्शन नहीं लेता rajyasabha, तो क्या होगा, तो इसको दोनों सदनों में पारित माना जाएगा। और अगर वो एक्सेप्ट कर लेते हैं तो भी इसे दोनों सदनों में पारित माना जाएगा। मतलब यहाँ पे आप देखेंगे कि rajyasabha की जो शक्ति है काफ़ी सीमित हो जाती है। ये तो वही बात हो जाती है कि बच्चों से पूछा जाए कि आपको एग्ज़ाम देना है नहीं देना है, लेकिन कंडीशन अप्लाई कि आपको एग्ज़ाम देना पड़ेगा और आपको एग्ज़ाम देना ही पड़ेगा, मतलब कोई और चॉइस नहीं है। rajyasabha को एक्सेप्ट करे या ना करे उसे एक्सेप्ट ही माना जाएगा, मतलब उसके पास कोई चॉइस नहीं है, बस चौदह दिन का समय दिया जाता है फॉर्मेलिटी के लिए।
इसके बाद आता है कि यदि rajyasabha स्वीकृति नहीं देता तो चौदह दिन के बाद विधेयक को दोनों सदनों में पारित माना जाएगा और स्वीकृति दे देगा तो भी उसको पारित माना जाएगा। फिर धन विधेयक राष्ट्रपति के पास भेजा जाता है, loksabha में पारित हो गया, rajyasabha में पहले loksabha में ही पेश किया गया, loksabha में पारित हो गया, rajyasabha को फॉर्मेलिटी के लिए चौदह दिन दिए गए, तो rajyasabha ने भी पारित कर दिया। इसके बाद भेजा जाता है राष्ट्रपति के पास। तो राष्ट्रपति के पास जब भेजा जाएगा तो वो या तो उस पर अपनी स्वीकृति दे दें, यानी या तो उस पर सिग्नेचर कर दें और वो एक्ट बन जाए, या फिर उसे रोक कर रख सकते हैं। मतलब राष्ट्रपति के पास यहाँ दो ऑप्शन होते हैं, या तो उसमें एक्सेप्ट कर लें और या तो उसे रोक कर रख सकें। लेकिन जो थर्ड पावर होती है उसे विचार के लिए वापस नहीं भेज सकते। जैसा समान विधेयक में होता था कि उसे विचार के लिए दोबारा भेजा जाता था, वैसे धन विधेयक के केस में नहीं होता कि राष्ट्रपति दोबारा भेज दें। और इसमें ज़्यादातर यही चांस होता है कि राष्ट्रपति अपनी स्वीकृति दे दें, क्योंकि जो धन विधेयक होता है वो राष्ट्रपति की पूर्व सहमति से ही रखा जाता है। मतलब राष्ट्रपति ने परमिशन दी थी उस टॉपिक पे, तभी उसको रखा गया था, तभी वो पारित हुआ है और तभी राष्ट्रपति पे आया है। तो बहुत ज़्यादा चांसेस होते हैं कि राष्ट्रपति इसको एक्सेप्ट कर ले और स्वीकृति दे दें। ये पूरा कॉन्सेप्ट हो गया धन विधेयक का, जो आपने अच्छे से समझ लिया कि केवल loksabha में रखा जाएगा, राष्ट्रपति की पूर्व अनुमति में रखा जाएगा, rajyasabha को चौदह दिन दिए जाएंगे और राष्ट्रपति के पास भी कोई ऑप्शन होगा कि वो एक्सेप्ट करें या फिर अपने पास रोक के रखें। इस तरीके से होता है धन विधेयक का कॉन्सेप्ट। अब देखते हैं वित्त विधेयक क्या होता है। वित्त विधेयक जिसे आप Financial Bill के नाम से भी जानते हैं। अब वित्त विधेयक क्या होता है, इसकी परिभाषा क्या दी गई है। आगामी वित्तीय वर्ष में किसी नए प्रकार के कर लगाने, कर में संशोधन करने से संबंधित विधेयक को क्या कहा जाता है, वित्त विधेयक में रखा गया है या शामिल किया गया है। अब आप बोलेंगे ये धन विधेयक से कैसे अंतर है। जहां धन विधेयक में संचित निधि, आकस्मिक निधि से पैसों का निकालना रखना आता था, नए प्रकार के कर लगाना, उसमें कोई बदलाव करना आता था, वहीं इसमें थोड़ा सा अंतर है कि जो आगामी वित्तीय वर्ष यानी आने वाला जो वर्ष है उसमें कोई नया कर लगाना है या फिर उसमें संशोधन करना है तो वो किस में आता है, वित्त विधेयक में आता है। वित्त विधेयक एक लार्ज यानी वाइड एरिया है और धन विधेयक एक छोटा एरिया है। आप इस तरीके से समझ सकते हैं कि वित्त विधेयक तीन प्रकार के होते हैं, धन विधेयक, वित्त विधेयक श्रेणी का और वित्त विधेयक श्रेणी खा, यानी वित्त विधेयक को का और खा, टाइप वन टाइप टू दो में रखा गया है, जिसमें धन विधेयक Article 110 में रखा गया है, वित्त विधेयक 117 के पार्ट वन में और वित्त विधेयक श्रेणी खा 117 के पार्ट थ्री में। इस तरीके से इसको टाइप वन टाइप टू में रखा गया है। धन विधेयक हम अभी पहले डिस्कस कर चुके हैं। इसका मतलब ये है कि अगर ये पूरा सर्कल धन वित्त विधेयक है तो इसमें एक पार्ट क्या है, धन विधेयक। धन विधेयक वित्त विधेयक का एक प्रकार है, एक टाइप है। आप इसको इस तरीके से समझ सकते हैं कि जो आम है वो फलों का एक प्रकार है। इस तरीके से जो आम है वो फल है, यह एक यूनिवर्सल ट्रुथ है, लेकिन सारे फल आम नहीं हो सकते। इसी तरीके से धन विधेयक जो है वो वित्त विधेयक है। सारे जो धन विधेयक होंगे वो वित्त विधेयक में ही आएंगे क्योंकि वो उसका एक प्रकार है, लेकिन सारे वित्त विधेयक धन विधेयक नहीं हो सकते। इस तरीके से आप इस कॉन्सेप्ट को समझ सकते हैं। अब हम बात करेंगे कि वित्त विधेयक श्रेणी का और श्रेणी ख में क्या अंतर है। तो जो वित्त विधेयक होता है वो सामान्य विधेयक की तरह ही होता है, बस कुछ मामलों में ये थोड़ा सामान्य विधेयक से अलग होता है। जहां हमने देखा कि जो धन विधेयक है वो बिल्कुल ही अलग है, उसमें सारी पावर loksabha के पास है। लेकिन अगर हम बात करें वित्त विधेयक की, तो वित्त विधेयक सामान्य विधेयक से बहुत ज़्यादा मिलता है। loksabha rajyasabha दोनों के पास पावर्स होती हैं, लेकिन बस कुछ मामलों में ये धन विधेयक से थोड़ा-थोड़ा मिलता है। तो हम देखते हैं कि किस प्रकार से भिन्न होता है सामान्य विधेयक से। सबसे पहले बात करते हैं वित्त विधेयक श्रेणी का टाइप वन, इसे loksabha में प्रस्तुत किया जाएगा। जैसे धन विधेयक को पहले loksabha में प्रस्तुत किया जाता है, वैसे वित्त विधेयक को भी पहले loksabha में प्रस्तुत किया जाएगा। राष्ट्रपति की पूर्व अनुमति से प्रस्तुत किया जाएगा। जैसे धन विधेयक को करते थे वैसे इसको भी राष्ट्रपति से पहले अनुमति ली जाएगी, उसके बाद ही प्रस्तुत किया जाएगा। इसके बाद क्या होगा, इसके बाद का सारा प्रोसीजर सामान्य विधेयक की तरह होता है कि इसके बाद loksabha में पास होगा, इसकी रीडिंग्स होंगी, rajyasabha के पास जाएगा। अब rajyasabha के पास फिर से वही पावर है कि वो उसे अपनी स्वीकृति दे ना दे, उसमें संशोधन करे, loksabha को वापस भेजे, पारित ना करे। जैसे समान विधेयक में पूरी प्रक्रिया होती है, अगर आपने नहीं देखा है पिछला वीडियो तो उसे ज़रूर देख लें। और उसके बाद दोनों में पारित होगा तब राष्ट्रपति के पास जाएगा और तब वो पारित होगा। मतलब rajyasabha के पास उतनी ही पावर होगी जितनी loksabha, बस ये है कि पहले loksabha में रखा जाएगा। और अगर rajyasabha और loksabha में नहीं पास हो पाता किसी वजह से तो इसकी संयुक्त बैठक बुलाई जा सकती है। संयुक्त बैठक क्या होती है कि अनुच्छेद 108 में, यानी भारतीय संविधान के Article 108 में, 108 आप इसको इस तरीके से याद रख सकते हैं, चार चार, चार और चार बराबर होते हैं, इसीलिए 108, जहां rajyasabha loksabha दोनों की संयुक्त बैठक होती है और संयुक्त बैठक की अध्यक्षता कौन करता है, loksabha का speaker ही संयुक्त बैठक की अध्यक्षता करता है। राष्ट्रपति की अनुमति से ये बैठक बुलाई जाती है। अगर उसमें पास हो जाए तो भी विधेयक को पास माना जाता है वित्त विधेयक के केस में। तो ये हो गई कंडीशंस जो होती हैं अलग। इसके अलावा वित्त विधेयक श्रेणी खा, वित्त विधेयक श्रेणी खा में क्या होता है, संसद के किसी भी सदन में पुनः स्थापित किया जा सकता है। अगर पहले स्थापित करने के बाद अगर दोबारा वही loksabha विघटित हो जाती है या किसी कंडीशन से दूसरे सदन में पास नहीं हो सकता तो दोबारा स्थापित किया जा सकता है। इसको loksabha या rajyasabha किसी में भी स्थापित किया जा सकता है श्रेणी खा को वित्त विधेयक के। जैसे कि सामान्य विधेयक होते हैं उसी तरह से एज it is किसी में भी, बस ये है कि राष्ट्रपति की पूर्व अनुमति से, राष्ट्रपति जब इस पे अनुमति देंगे ये बात तो ठीक है राष्ट्रपति पूर्व अनुमति देंगे, लेकिन राष्ट्रपति की अनुमति के बाद ही इस पर विस्तार से चर्चा की जाएगी। ये बात इसे यूनिक बनाता है श्रेणी खा को, कि मतलब पेश तो कर दिया लेकिन जब राष्ट्रपति इस पे अनुमति देंगे तब इसमें विस्तार से चर्चा की जा सकती है, यानी उसको पारित किया जा सकता है, वरना पारित नहीं किया जा सकता। ये इसको विशेष बनाता है। इसमें भी ज़रूरत पड़ने पर संयुक्त बैठक होगी। loksabha में पारित हो जाता है तो rajyasabha में जाएगा, rajyasabha में अगर पहले रखा गया वहाँ पारित हो जाता है तो loksabha में आएगा और पूरी प्रक्रिया समान विधेयक के अनुसार ही होगी। अगर समान विधेयक का पूरा प्रोसेस अगर आप समझना चाहते हैं तो इससे पहले वाले वीडियो में मैंने डिटेल में समान विधेयक को समझाया था, आप उसे देख सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो कैसा लगा इसको कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं और इसे अपने दोस्तों के साथ शेयर करने ना भूलें। हो सकता है आपका ये वीडियो शेयर करने से किसी की मदद हो जाए। देखने के लिए थैंक यू सो मच.